दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और साथ में बेल आइकन को भी दबा देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपको सबसे पहले पता चले और आप वो वीडियो सबसे पहले देख सको।
वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Tech MS पे। मेरा नाम मोनिल है और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे स्मार्टफोन रिलेटेड myths के बारे में बात करेंगे जो कि बहुत सारे लोग मानते तो हैं लेकिन एक्चुअल में वो सही नहीं है। तो यस, चले जल्दी से आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस, आज के वीडियो में हम स्मार्टफोन के कुछ अलग-अलग तरह के myths के बारे में जानेंगे। कुछ myths नेटवर्क से रिलेटेड होंगे, कुछ मिथ फ़ोन के Specification से रिलेटेड होंगे और कुछ myths चार्जिंग और बैटरी से रिलेटेड होंगे। तो ये जो सारी अलग-अलग कैटेगरीज हैं इनके टाइम्स टाइम्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको चाहिए तो आप वो देख सकते हो, आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगे। तो सबसे पहले नेटवर्क रिलेटेड myths के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहला मिथ है वो ये कि सेलफोन रेडिएशन कॉजेज कैंसर। अब बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि फ़ोन से जो रेडिएशन निकलता है या फिर फ़ोन से जो रेडियो फ्रीक्वेंसी निकलती है उससे हमें कैंसर हो सकता है, लेकिन अभी भी इस पे रिसर्च चल रही है और अभी तक कोई प्रॉपर एविडेंस नहीं मिला है कि सेलफोन रेडिएशन से कैंसर होने का। तो इसीलिए ये एक मिथ है, ये सच नहीं है। लेकिन कुछ स्टडीज़ के मुताबिक सेलफोन रेडिएशन से हमारा ब्रेन ट्यूमर ग्रो होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, लेकिन इसका भी कोई प्रॉपर प्रूफ नहीं है। और वहाँ पे आप दूसरी तरफ देखने जाओ तो सेलफोन रेडिएशन सेफ है, ऐसा भी कोई प्रूफ नहीं है। तो इसीलिए to be on a safer side आप क्या करोगे, जब भी अपना फ़ोन यूज़ ना कर रहे हो तो उसको कम से कम थोड़ा बहुत दो तीन मीटर जितना दूर रख दिया करो, और या फिर एटलीस्ट आप सोने जाओ तभी उसको दो तीन मीटर दूर रख दिया करो, ताकि कम से कम रेडिएशन आपके शरीर तक पहुँचे, ताकि अगर कोई नुकसान होता भी हो अगर सेलफोन रेडिएशन से तो भी आपके उससे बचने के चांसेस बढ़ जाए। इसके बाद एक और मिथ जो बहुत सारे लोग मानते हैं वो ये कि full signal means best network या फिर बेस्ट इंटरनेट। मतलब कि जो आपके फ़ोन में ऊपर आपको नेटवर्क दिखता है, जो सिग्नल दिखता है, चार डंडी होती है, वो जितनी ज़्यादा फुल होगी उतना ही ज़्यादा आपको अच्छा नेटवर्क मिलेगा, ऐसा बहुत से लोग मानते हैं। लेकिन एक्चुअल में ये भी गलत है, ऐसा कुछ नहीं होता। वो सिग्नल आपको सिर्फ ये बताता है कि आप सेलफोन टावर से कितना ज़्यादा नज़दीक हो, लेकिन आपको स्पीड कितनी मिलेगी वो तो डिपेंड करता है कि आप जिस सेलफोन टावर से कनेक्टेड हो उस टावर से और दूसरे कितने फ़ोन्स कनेक्टेड हैं। जितने ज़्यादा फ़ोन्स कनेक्टेड होंगे उतनी ही कम आपको स्पीड मिलेगी। लेकिन हाँ, वो जो ऊपर सिग्नल होता है उससे आपको ये पता नहीं चल सकता कि आपके फ़ोन में आपको कितनी स्पीड मिलेगी। इसके बाद एक और मिथ जो काफ़ी सारे लोग मानते हैं वो ये कि पेट्रोल पंप पे फ़ोन यूज़ करने से फ़ोन ब्लास्ट होता है हमारे फ़ोन से निकलने वाली रेडिएशन की वजह से। तो ये भी एक मिथ है, ऐसा कुछ नहीं होता। हाँ, पेट्रोलियम गैस फ्लेमेबल होता है, अगर कहीं भी थोड़ी सी चिंगारी या थोड़ी सी स्पार्क भी हो जाए तो भी वो आग पकड़ लेती है, लेकिन हमारे फ़ोन में किसी भी तरह की स्पार्क्स होती नहीं है अनलेस एंड अनटिल आपके फ़ोन की बैटरी डैमेज्ड हो। लेकिन हाँ, जो लोग कहते हैं कि फ़ोन की रेडिएशन की वजह से आग पकड़ती है वो तो एक मिथ है। फ़ोन की रेडिएशन की वजह से पेट्रोल पंप पे आग नहीं लग सकती। अब हम फ़ोन के Specification से रिलेटेड कुछ myths के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहला मिथ है वो ये कि IP certification makes phone waterproof. बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि अगर कोई फ़ोन में आईपी सर्टिफिकेशन है मतलब कि वो फ़ोन वाटरप्रूफ है। नहीं, ऐसा नहीं होता।
आईपी सर्टिफिकेशन से फ़ोन वाटर रेजिस्टेंट बनता है, ना कि वाटर प्रूफ। मतलब आईपी सर्टिफिकेशन होने के बावजूद भी आपके फ़ोन में वाटर डैमेज हो सकता है। और ये जो आईपी सर्टिफिकेशन की टेस्टिंग होती है वो एकदम क्लीन साफ पानी में की जाती है। तो अगर आप कोई गंदे पानी में लेके जाते हो फ़ोन को, जैसे कि कोई बीच पे आप गए हो वहाँ पे आपका फ़ोन पानी में चला जाता है, या फिर पानी के अलावा कोई और तरह का लिक्विड है जैसे कि coffee, cold drinks etcetera etcetera, उससे आपके फ़ोन को डैमेज हो सकता है। और ऑलमोस्ट सभी स्मार्टफोन कंपनीज अपने वारंटी के अंदर वाटर डैमेज को कवर नहीं करती है। अगर आपके फ़ोन में वाटर डैमेज होता है तो उसका खर्चा आपको खुद को ही देना पड़ेगा। तो इसीलिए अगर आपके फ़ोन में आईपी सर्टिफिकेशन है तो सिर्फ थोड़ा ज़्यादा प्रोटेक्शन आप कह सकते हो पानी से आपके फ़ोन को मिल जाएगा, लेकिन कम्प्लीटली वाटरप्रूफ तो नहीं बनता है आपका फ़ोन। इसके बाद एक और मिथ जो काफ़ी कॉमन है और बहुत सारे लोग इसको मानते हैं, वो ये कि plastic body on phone is bad. काफ़ी सारे लोगों को ऐसा लगता है कि फ़ोन में प्लास्टिक बॉडी का होना अच्छी बात नहीं है, लेकिन देखो ठीक है, माना कि प्लास्टिक बॉडी के कुछ नुकसान है, लेकिन उसके काफ़ी सारे फ़ायदे भी हैं। प्लास्टिक मेटल या ग्लास के कंपैरिजन में वज़न में हल्का होता है, इसीलिए आपका फ़ोन काफ़ी लाइट वेट बन जाता है। इसके अलावा प्लास्टिक सस्ता भी होता है मेटल और ग्लास के कंपैरिजन में, इसलिए स्मार्टफोन कंपनीज फ़ोन की प्राइस को और थोड़ा कम भी रख सकते हैं। प्लास्टिक बॉडी वाले फ़ोन अगर आप गलती से गिरा भी दो तो भी आपके दिल को थोड़ा कम झटका लगता है when compare to glass body, because
Because glass is glass and glass breaks.
and metal body वाले फ़ोन में काफ़ी सारे नेटवर्क के इशू भी आते हैं, जबकि प्लास्टिक बॉडी में कोई इशू नहीं होता है। तो यस, प्रैक्टिकली देखने जाओ तो प्लास्टिक बॉडी के भी काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, तो ऐसा मत समझो कि प्लास्टिक बॉडी वाले फ़ोन ख़राब होते हैं। इसके बाद नेक्स्ट मिथ जो है वो ऑलमोस्ट सभी लोग मानते हैं, और वो ये कि better specs means better performance. काफ़ी सारे लोग ऐसा करते हैं कि फ़ोन की Specification पढ़ते हैं और फिर उसी के बेसिस पे डिसाइड कर लेते हैं कि फ़ोन कितना अच्छा है या फिर कितना बुरा है। लेकिन अगर आप ऐसा करते हो तो काफ़ी बार आप गलत भी हो सकते हो, because phone के Specification से आप ये नहीं बता सकते कि फ़ोन रियल लाइफ यूजेज में कितना अच्छा होगा। फॉर एग्जांपल, कभी-कभी आपको चार जी बी रैम वाले फ़ोन में ज़्यादा अच्छी स्पीड मिलती है सिक्स जी बी रैम वाले फ़ोन से, और ये सिर्फ रैम में नहीं होता, ये हर जगह होता है। कैमरा, बैटरी, डिस्प्ले, हर जगह Specification पढ़कर आप ये नहीं बता सकते कि फ़ोन कितना अच्छा होगा। अगर आपको जानना है कि फ़ोन कितना अच्छा है तो आपको खुद उसको फिजिकली यूज़ करना पड़ेगा, तभी आप बता सकते हो कि फ़ोन कितना अच्छा है। तो yes, better specs means better performance, ये भी एक मिथ है। अब चार्जिंग से रिलेटेड कुछ myths के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहला काफ़ी कॉमन मिथ है वो है airplane mode charges phone faster. काफ़ी सारे लोगों को ऐसा लगता है कि अगर वो एयरप्लेन मोड ऑन करके फ़ोन को चार्ज करेंगे तो फ़ोन जल्दी चार्ज हो जाएगा, लेकिन एक्चुअल में मतलब वैसे देखने जाओ तो एक्चुअली ये सही है, ये कोई मिथ नहीं है। एयरप्लेन मोड ऑन करने से फ़र्क तो पड़ता है, लेकिन वो जो डिफरेंस होता है वो काफ़ी कम डिफरेंस होता है, ऑलमोस्ट नो डिफरेंस के बराबर ही होता है। तो इसीलिए आप ये बता नहीं पाते कि भाई आपका फ़ोन जल्दी चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा, तो इसीलिए इसको भी हम एक मिथ की तरह काउंट कर सकते हैं। इसके बाद एक और मिथ जो काफ़ी सारे लोग मानते हैं वो ये कि टाइप सी पोर्ट से हमें ज़्यादा फास्ट चार्जिंग मिलती है माइक्रो यूएसबी पोर्ट के कंपैरिजन में, लेकिन ये भी गलत है, ऐसा कुछ नहीं होता।
आपके फ़ोन की Charging Speed डिपेंड करती है कि आप कौन सा चार्जर यूज़ करते हो और आपका फ़ोन कितनी फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। टाइप सी पोर्ट या माइक्रो यूएसबी पोर्ट होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन स्टिल टाइप सी पोर्ट सब लोग को इसलिए ज़्यादा पसंद आता है बिकॉज वो ज़्यादा कन्वीनियंट है। मतलब आप उसको सीधा उल्टा कैसे भी लगा सकते हो, वो ज़्यादा कन्वीनियंट है। लेकिन हाँ, Charging Speed में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फिर चाहे टाइप सी पोर्ट हो या फिर माइक्रो यूएसबी पोर्ट हो। सो दैट्स इट दोस्तों, आज के वीडियो के लिए आई थिंक इतने myths काफ़ी है। आई होप आपने इस वीडियो के थ्रू कुछ नया सीखा होगा। अगर नया सीखा है तो जल्दी से इसको लाइक कर दो और हाँ, मुझे इंस्टाग्राम और ट्विटर पे ज़रूर फॉलो कर देना, बिकॉज मैं बहुत जल्द चैनल पे एक अपडेट डालने वाला हूँ और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो तो आप थोड़ा जल्दी जान पाओगे कि वो अपडेट क्या है। तो बस दोस्तों, अब मिलता हूँ आप सबको बहुत जल्द ऐसे एक इंटरेस्टिंग टेक वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।